दोस्तों आज हम समझेंगे solvent person और insolvent person में क्या अंतर है बहुत बार हम न्यूज में भी सुनते आ रहे हैं कि कोई bankrupt डिकलेर हो गया, कोई insolvent डिकलेर हो गया अंतर क्या है? Solvent वो person है, artificial person या real person कि जिसकी assets जो है, वो liabilities से ज्यादा है याने वो अपनी assets का इस्तमाल करके अपनी सभी liabilities को pay off कर सकता है उसे कहते हैं solvent person और insolvent person का exactly उल्टा है कि जिसकी liabilities उसकी assets से ज्यादा है याने आप उसकी सभी assets को बेच कर भी उसकी liabilities को pay off नहीं कर पाओगी उसे कहते हैं insolvent person